नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम इंग्लिश का टेस्ट सीरीज़ करने जा रहे हैं, जो कि आपके prayas एग्ज़ाम और सभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, she worked hard so that she fill in the blanks pass. Options है कैन, मस्ट, माइट, सेल। तो देखिए, she worked hard so that she fill in the blanks pass, ये कौन सा सेंटेंस है देखते हैं। तो ये हम हमारा हो जाएगा सिंपल पास्ट टेंस। इसका मतलब हो रहा है उसने कड़ी मेहनत की ताकि वह पास हो सके। यहाँ पे एक संभावना को दिखाया जा रहा है कि उसने कड़ी मेहनत की है ताकि वो पास हो सके करके। तो देखिए ये पास्ट टेंस में पूरा सेंटेंस लिखा हुआ है। तो पहला ऑप्शन देखिए लिखा है can. Can generally present tense में उपयोग किया जाता है, तो ये नहीं होगा। दूसरा है बी मस्ट। देखिए उसने कड़ी मेहनत की ताकि वह पास हो जाए, इसका मतलब हो रहा है। तो यहाँ ज़रूरी नहीं है कि कड़ी मेहनत किया तो पास हो ही जाएगा, अगर मस्ट हम लिखते हैं तो गलत हो जाएगा। और आपका डी जो है सेल, ये भविष्य काल के लिए उपयोग किया जाता है, फ्यूचर के लिए, तो ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा माइट। उसने कड़ी मेहनत की ताकि वह पास हो सके। यहाँ पे संभावना दिखाया जा रहा है, जहाँ पर भी संभावना दिखता है वहाँ पर, और वो स्पेशली जब पास्ट टेंस में हो तो जनरली माइट का यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the calculator is fill in the blanks the table. बहुत इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन है एट, इन, अपॉन और ऑन। देखिए कैलकुलेटर टेबल पर या फिर टेबल के ऊपर रखा है, ऐसा ये सेंटेंस बोलना चाहता है। तो देखिए पर या फिर के ऊपर के लिए जनरली हम लोग किसका यूज़ करेंगे, तो देखिए ऑप्शन ए है एट, तो एट का उपयोग नहीं कर सकते क्योंकि ये जनरली लोकेशन को बताने के लिए किया जाता है एट का उपयोग। बी है इन, इन का उपयोग हम तब करते हैं जब किसी के अंदर कोई चीज़ रखा हो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, the calculator is on the table. Calculator table पर या फिर टेबल के ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, he prefers tea fill in the blanks coffee. थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है पढ़ के, he prefers tea fill in the blanks coffee, ये क्या बोलना चाहता है पहले हिंदी में समझ लीजिए। वह कॉफ़ी से ज़्यादा चाय पसंद करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी टू। तो जब भी हम दो चीज़ों में कंपैरिजन करेंगे कि हम एक चीज़ से ज़्यादा दूसरे चीज़ को पसंद कर रहे हैं, तो यहाँ पर दोनों वस्तुओं के या फिर दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में टू का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, it has been raining fill in the blanks last Wednesday. देखिए बोल रहा है कि पिछले बुधवार से बारिश हो रही है। अब देखिए यहाँ पर जो समय दिया है बुधवार, पिछला बुधवार, तो एक फिक्स समय है, एक बिल्कुल पक्का समय है। तो यहाँ पे किस चीज़ का उपयोग होगा हमको पता है कि या तो फॉर का उपयोग होगा या, या फिर सिंस का उपयोग होगा। एट, ऑन, ये इसको तो देखना ही नहीं है यहाँ पर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चूँकि ये पक्का समय है एकदम फिक्स कि भाई लास्ट वेडनेसडे से ही बारिश हो रही है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सिंस। यदि एक कच्चा समय होता, दो दिन से हो रहा है, दस दिन से हो रहा है, एक साल से हो रहा है, ऐसा तो इस प्रकार का रहता तो यहाँ पे फॉर का उपयोग हो जाता। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D since. Next question है, the the examination begins fill in the blanks Monday. Option है फॉर, इन, ऑन, एट। इसका हिंदी मतलब होगा परीक्षा सोमवार से शुरू हो रही है। तो जब भी हम किसी दिन को या फिर किसी पर्टिकुलर डेट को बताते हैं तो उससे पहले हम ऑन का उपयोग करते हैं। The examination begins on Monday. तो इसका करेक्ट आंसर है आपका option C on. Next question है, the dog is very faithful fill in the blanks his master. Options है बाय, इन, टू और एट। इसका हिंदी मतलब होगा कुत्ता अपने मालिक के प्रति बहुत वफादार होता है। तो जब भी आपको किसी के प्रति बताना हो, किसी भी के प्रति हो सकता है, यहाँ पर एक कुत्ते का मालिक के प्रति वफादारी को बताया गया है, तो वहाँ पर हमको टू का यूज़ करना है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C to. Next question है, Jaya is good fill in the blanks mathematics. Option है फॉर, इन, एट, फ्रॉम। देखिए क्या बोल रहा है, जया गणित में अच्छी है। जब भी हम किसी को भी बताएंगे कि भाई कोई चीज, कोई भी व्यक्ति है वो किसी पर्टिकुलर फील्ड में अच्छा है, तो वहाँ पर हम उसके फील्ड के पहले, जैसे यहाँ पर कौन सा विषय में अच्छी है तो गणित में, तो उससे पहले हम एट का उपयोग करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C at. Next question है, she did not hide the truth fill in the blanks her husband. Options हैं विथ, इन, फ्रॉम और है आपका ऑफ। इसका हिंदी मतलब होता है उसने अपने पति से सच्चाई नहीं छुपाई।
तो यहाँ पर देखिए से शब्द का प्रयोग हुआ है, उसने अपने पति से सच्चाई नहीं छुपाई। तो से के लिए देखिए विथ तो नहीं होगा, विथ मतलब के साथ हो गया, इन मतलब भाई अंदर के लिए उपयोग किया जाता है, ऑफ मतलब का होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option C from. She did not hide the truth from her husband. Next question है, someone was knocking fill in the blanks the door. देखिए नॉकिंग मतलब होता है खटखटाना या फिर दरवाजे पे दस्तक देना। यहाँ पे इसका मतलब हो रहा है देखिए कोई दरवाजे पर दस्तक दे रहा था, ये यहाँ पे वास लगा है इसलिए ये हो जाएगा कोई दरवाजे पर दस्तक दे रहा था, पास्ट टेंस में है। तो देखिए ऑप्शन है इन, एट, ऑन, फॉर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा at. Someone was knocking at the door. देखिए यहाँ पे पोजीशन को बताया जा रहा है और पोजीशन बताने के लिए एट का प्रयोग किया जाता है, दरवाजे के पास का पोजीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, good teachers are respectful fill in the blanks all. ये बोलना चाहता है अच्छे शिक्षक सभी के लिए सम्माननीय होते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, यहाँ क्या क्या है देखिए विथ, एट, टू, फॉर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा to. Good teachers are respectful to all. Next question है, his wife died fill in the blanks cancer. Options हैं फॉर, विथ, ऑफ, फ्रॉम। देखिए क्या बोलना चाहता है, उनकी पत्नी की कैंसर से मृत्यु हो गई। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे जो बीमारी है और जो नाउन है यहाँ पे, नाउन है यहाँ पे पत्नी, ये दोनों के बीच में संबंध दिखाया जा रहा है, बीमारी के बीच में और नाउन के बीच में संबंध दिखाया जा रहा है। और संबंध दिखाने के लिए हम ऑफ का यूज़ करते हैं। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C of. His wife died of cancer, उनकी पत्नी की कैंसर से मृत्यु हो गई। अब देखिए यहाँ पे फॉर क्यों नहीं होगा, क्योंकि फॉर का मतलब तो के लिए होता है, तो कैंसर के लिए मृत्यु हो गई ऐसे नहीं होगा। विथ के साथ, तो कैंसर के साथ मृत्यु हो गई, ये भी गड़बड़ है। और ऑप्शन डी देखिए फ्रॉम, फ्रॉम का यूज़ जनरली हम अलगाव के लिए करते हैं, जब कोई चीज़ अलग हो रहा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the car is running fill in the blanks 90 kilometre an hour. Option है एट, ऑन, इन, टू। इसका हिंदी मतलब देख लीजिए, कार 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। The car is running fill in the blanks. तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर at. The car is running at 90 kilometre per hour.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, she complained fill in the blanks her classmate. Option है अगेंस्ट, बी है इन टू, सी है ऑफ और डी है फ्रॉम। हिंदी मतलब समझ लीजिए, उसने अपनी सहपाठी के खिलाफ शिकायत की। तो के खिलाफ के लिए हमारा शब्द हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए अगेंस्ट। अगेंस्ट मतलब होता है के खिलाफ। She complained against her classmate. Next है distribute this fruits fill in the blanks the children. Option है अगेंस्ट, ऑफ, अमोंग और डी है आपका बिटवीन। तो देखिए इसका हिंदी मतलब होगा इन फलों को बच्चों में बांट दो। तो जब भी हम बच्चों में, टीचर्स में, स्टूडेंट्स में ऐसे बोलेंगे तो इसके लिए अमंग शब्द का उपयोग होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C among. Next question है what is the time fill in the blanks your watch. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ऑप्शन है ऑन, इन, टू, बाय। आपकी घड़ी में क्या समय हुआ है? तो देखिए what is the time fill in the blanks your watch. तो यहाँ पे हो जाएगा option number D, correct answer हो जाएगा by. What is the time by your watch. इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the train came fill in the blanks eight o'clock. Option है from, at, on, by. Train आठ बजे आती है। तो जब भी हमको टाइम बताना होता है कि कितने बजे आ रहा है तो हम एट का यूज़ करते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number B at. The train come at eight o'clock. Next question है I was born fill in the blanks twelfth January nineteen ninety six. Option है टू, बी है एट, सी है ऑन और डी है इन। ये बोलना चाह रहा है मेरा जन्म बारह जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को हुआ। तो जब भी हम हमें कैलेंडर का कोई भी चीज़ बताना हो, चाहे डे बताना हो, डेट बताना हो, मंथ बताना हो फिक्स, तो उससे पहले हम ऑन का यूज़ करते हैं। तो ये हो जाएगा आपका correct answer option number C on. I was born on twelfth January nineteen ninety six. Next question है he is busy fill in the blanks his work. देखिए ये बोल रहा है वह अपने काम में व्यस्त है।
देखिए ये क्वेश्चन नंबर 18 और 19, ये दोनों को हम एक साथ समझते हैं, बड़ा कंफ्यूजिंग है और बहुत प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है he is busy fill in the blanks his work. यहाँ वह अपने काम में व्यस्त है। यहाँ पे वो किस काम में व्यस्त है ये नहीं बताया गया, यहाँ पे काम को नहीं बताया गया। वही नाइनटीथ क्वेश्चन को देखिए, he is busy fill in the blanks eating food. यहाँ पे लिखा है वह खाने में व्यस्त है। यहाँ पे काम को बताया है कि वह किस कार्य में व्यस्त है, और दोनों में आंसर अलग-अलग होगा। दोनों एक जैसे लग रहा है पर आंसर अलग-अलग लिया जाता है। जब काम नहीं बताया जाए सेंटेंस में तब हमको आंसर लेना होता है विथ का, और जब काम बताया जाए तो हमको आंसर लेना होता है एट। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 18 लिखा है he is busy with his work, वह अपने काम में व्यस्त है। यहाँ पर देखिए काम नहीं बताया गया है। वही क्वेश्चन नंबर 19 है he is busy fill in the blanks eating food, तो इसका आंसर हो जाएगा he is busy at eating food, वह खाने में व्यस्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन है आज का, he work from ten P M fill in the blanks twelve P M, वह 10 बजे से 12 बजे तक काम करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए क्या क्या है ऑप्शंस में, एंड है, टिल है, टू है और फॉर है। वह 10 बजे से 12 बजे तक काम करता है। तो जब भी हमको किसी एक समय से दूसरे समय को बताना हो, 10 से 12 या फिर अपने स्कूल का टाइम टेन टू फोर, तो हम टू का यूज़ करते हैं एक समय से दूसरे समय को बताने के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टू। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को शेयर करें। और आपको कोई भी डाउट हो तो आप बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.